हेलो फ्रेंड, मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मटन निहारी की रेसिपी। इतनी टेस्टी कि आप इसे बार बार खाना चाहेंगे। पाया सालन को मैंने बिल्कुल घर के ही मसालों से बनाया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। चलिए तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं। कुकर में 100 ग्राम के करीब सरसों का तेल डाल दें। वैसे आप कुकिंग के लिए जो भी तेल इस्तेमाल करती हैं, उसमें सालन बना लें। पाया में तेल थोड़ा ज़्यादा ही जाता है। कुछ खड़े गरम मसाले मैंने लिए हैं। चार पीस हरी इलायची और दो पीस मोटी इलायची, एक इंच दालचीनी और तीन पीस तेज़पत्ता। ये दो मीडियम साइज़ प्याज को मैंने बारीक काट लिया है। प्याज को हमें तब तक फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर लाइट ब्राउन ना हो जाए। देखिए दोस्तों, प्याज हमारा फ्राई हो चुका है। इसे हमें इतना ही फ्राई करना है। इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक का पेस्ट डाल दें, दो बड़ा चम्मच लहसुन। लहसुन और अदरक को प्याज के साथ मिलाते हुए थोड़ा फ्राई कर लें। अब इसमें हम कुछ पाउडर मसाले मिला लेंगे। एक चमची हल्दी पाउडर, एक चमची धनिया पाउडर और एक चमची ज़ीरा पाउडर, आधी चमची से थोड़ा ज़्यादा काली मिर्च पाउडर और आधी चमची लाल मिर्च पाउडर। आप अगर ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो लाल मिर्च पाउडर थोड़ा ज़्यादा ले लें। मसालों को मिलाते हुए थोड़ा चला लें। दो मीडियम साइज़ प्याज को मैंने हल्का सा मोटा काटा है, इसे भी कुकर में डाल दें। थोड़ा सा पानी मिलाकर मसालों को चलाएं। मीडियम फ्लेम पर मसालों को चार पाँच मिनट तक अच्छे से भुनें। मसालों को भुनने से सालन का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप इसे तब तक भुनें जब तक कि इससे तेल अलग ना हो जाए। मसालों को मैंने अच्छी तरह से भून लिया है। अब हम इसमें पानी मिलाएंगे। पाया थोड़ा देर से गलता है, इसलिए पानी हम इसमें डेढ़ लीटर के करीब मिलाएंगे। अब अच्छे से साफ़ किए हुए मटन के लेग पीस को कुकर में डाल दें। मटन लेग पीस को साफ़ करने का वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। एक चमची नमक मिला लें, थोड़ा चला लें इसे। फ्लेम को इस समय हाई कर लें।
एक लीटर पानी मैंने पहले डाला था, आधा लीटर पानी अभी डाल रही हूँ। हाई फ्लेम पर हम इसमें एक सीटी आने देंगे। एक सीटी हाई फ्लेम पर आने के बाद फ्लेम को मीडियम और लो के बीच में कर लें। इसके बाद हम इसे 30-35 मिनट तक आराम से पकने देंगे। 35 मिनट बाद आप फ्लेम को ऑफ़ कर दें। निहारी खाने का मज़ा सुबह के नाश्ते में ही आता है। तो मैंने भी इसे रात में ही बनाया था। फ्लेम को ऑफ़ करके रात में मैंने छोड़ दिया था। देखिए, पाया एकदम अच्छे से गल चुका है। इस समय अगर आपको लगे कि आपका पाया अच्छे से नहीं पका है तो आप तीन चार सीटी और लगा लें। यहाँ पे मटन पाया अच्छे से गल चुका है। इस समय फ्लेम को ऑन कर लें। फ्लेम को हम अभी हाई रखेंगे। दो चमची इसमें गरम मसाला पाउडर मिला लें। घर में गरम मसाला पाउडर बनाने का वीडियो मैं अपने चैनल पे पहले ही डाल चुकी हूँ। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से चेक कर सकती हैं। थोड़ा चला लें इसे। इस समय आप इसका नमक भी चेक कर देख लें, अगर कम हो तो और मिला लें। अब इसमें तीन चार मिनट तक अच्छे से उबाल आने दें। देखिए चार मिनट मैंने इसे अच्छे से उबाल लिया है। अब फ्लेम को ऑफ़ कर दें। गर्मा गर्म निहारी सर्व करने के लिए तैयार है। निहारी को आप रोटी, पराठा या नान के साथ सर्व कर सकती हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। थोड़ी सी बारीक कटी हुई धनिया पत्ती और नींबू का रस मिलाकर इसे सर्व करें। अगली वीडियो के साथ फिर मैं आऊँगी, तब तक के लिए ओके बाय।